आज आपके लिए लेके आई हूँ कुकर में आप आलू मटर की सब्ज़ी कैसे बनाएं जो कि बहुत टेस्टी बने। तो और इसका आप ग्रेवी देख सकते हैं।
ये देखिए टेक्सचर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया आया है मटर आलू का। इस तरह से बनाइएगा तो सारी मटर पनीर की सब्ज़ी आप अकेले खुद ही खाना पसंद करेंगे और ऐसे ही बनाना पसंद करेंगे, क्योंकि देखिए कितना बढ़िया टेक्सचर आया है। मटर भी जो है बहुत बढ़िया से गल चुका है, आलू भी, और इसका जो ग्रेवी है वो भी बहुत बढ़िया। कुछ भी इसमें पीसने की ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे ही बनाइए, बहुत बढ़िया बन के तैयार होगा झटपट से। तो चलिए फटाफट से इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कुकर में डालेंगे हम तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल को गर्म होने देंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा इसके बाद एक तेज पत्ता डालेंगे, आधा चम्मच इसमें हम जीरा डाल देंगे और इसी के साथ एक बड़ा चम्मच हम यहाँ पे डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पे लहसुन थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा तो यहाँ मैंने इसको कूट के यूज़ किया हुआ है, तो आप यहाँ पे इसका पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने आपको बताया जैसे कि मैंने यहाँ पे कोई भी चीज़ पीस के यूज़ नहीं करी है। और दो यहाँ पे मैंने प्याज लिया है जिसको स्लाइसेस में कट किया हुआ है, एकदम पतला पतला स्लाइसेस कट किया हुआ है। प्याज को यहाँ पे भुनेंगे अच्छे तरीके से, कलर चेंज होने तक प्याज को हाई फ्लेम पे भूनना है। तो यहाँ पे देखिए प्याज जो है वो अच्छे से भुन चुका है। आ, देखिए यहाँ पे प्याज भुन चुका है, तो इसमें हम डालते हैं बाकी की चीज़ें। तो यहाँ पे देखिए प्याज जब भुन जाएगा तो इसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे कुछ मसाले डाल देंगे ताकि सब्जी का कलर बहुत बढ़िया आ जाए। तो यहाँ पे डाल देती हूँ मैं आधा चम्मच यहाँ पे डालेंगे हल्दी पाउडर, और इसी के साथ आधा चम्मच यहाँ पे हम डालेंगे आधा या एक चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और फिर से इसको यहाँ पे अच्छे से मिक्स करेंगे और मसाले को थोड़ा सा भुनेंगे। फ्लेम को इस टाइम लो पे रखेंगे। जब मसाला डालना हो तो फ्लेम को एकदम लो पे रख दें, उसके बाद फिर मसाला डालें और लो पे ही रहने दें, क्योंकि अगर तेज़ रहेगा तो मसाला जल जाएगा और सर्वी सब्जी जो है वो कड़वी हो जाएगी। अब यहाँ पे देखिए ये जब सारी चीज़ें मैंने भून ली तो इसमें आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाला मैंने, ताकि सब्जी का कलर भी अच्छे से आ जाए निखर के। तो यहाँ पे इसको भी अच्छे से मिक्स करने के बाद अब यहाँ पे देखिए मैंने डाले हुए हैं तीन टमाटर बारीक काटे हुए हैं और तीन हरी मिर्च है और यहाँ पे कुछ फ्रेश धनिया है हरा, तो वो भी हम डाल देंगे। इस समय ही डालना है, इससे क्या होगा सब्जी की फ्रेशनेस बढ़ेगी और सब्जी और ज़्यादा टेस्टी लगेगी। हम लास्ट में नहीं डालेंगे धनिया, हमने पहले ही डाल दिया ताकि इसका जो ग्रेवी है वो बहुत बढ़िया बने। आप इस तरीके से बनाइएगा डाल के, बहुत बढ़िया सब्जी बनेगी। चाहे तो आलू गोभी भी आप इस तरीके से बना सकते हैं, मटर पनीर हो गया, जो भी ग्रेवी वाली सब्जी उस तरीके से बना के देखिए बहुत बढ़िया लगेगी। नमक डाल देंगे क्योंकि जैसे हमने टमाटर डाला तो फिर नमक डाल दिया ताकि टमाटर जल्दी से गल जाए।
अच्छे से मसाले को यहाँ पे मैं भून रही हूँ और यहाँ पे देखिए मसाला अच्छे से जो है थोड़ा सा टमाटर को मैंने मिक्स कर दिया। अब यहाँ पे आधा चम्मच सब्जी मसाला डाल रही हूँ, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। अगर आपके पास है तो ज़रूर डालिएगा, नहीं है तो आप इसको मत डालिए, तो ज़रूरत कोई नहीं है, लेकिन अगर है तो ज़रूर डालिएगा। अच्छे से मिक्स करके टमाटर को मैं अच्छे से भून रही हूँ। और यहाँ पे देखिए अब जब ये टमाटर थोड़े से मैश होने लगेंगे तब यहाँ पे मैं डाल दूँगी एक चम्मच कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी का फ्लेवर भी एक अलग होता है जो बहुत टेस्टी लगता है ग्रेवी वाली सब्जी में, तो वो भी ज़रूर डालिएगा। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मिक्स करके सब्जी को, मसाले को मैं भून रही हूँ अच्छे तरीके से और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया इसमें जो है कलर आ गया है। तो यहाँ पे अब मैं इसको हटा के ना दूसरा वाला कलछुल ले लूँगी ताकि ये इसको हम अच्छे से ना मैश कर सकें। तो यहाँ पे अभी देखिए इस तरीके से इसको मैं मैश कर रही हूँ। देखिए इस तरीके से टमाटर को, सारे टमाटर को मैश कर देना है। तो बहुत बढ़िया सब्जी बनके तैयार होगी। एक बार आप इसे ट्राई करके देखिए, आपको पसंद आएगा। इस तरीके का बनाने का तरीका आपको बहुत पसंद आएगा। तो यहाँ पे देखिए जब मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पे मैंने भून लिया, अब यहाँ पे देखिए मटर डाल दूँगी। फ्रेश मटर है ये, एक कप के बराबर होगी तो वो यहाँ पे डाल देते हैं और इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। देखिए फ्रेश मटर है, अगर आपको फ्रेश मटर नहीं मिल रही है तो आप फ्रोज़न मटर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए अब मैं इसमें डाल रही हूँ तीन आलू जिसको मैंने मोटे मोटे चंक्स में कट किया हुआ है, वो डाल के इसमें अब सब्जी को थोड़ा सा भूनेंगे यहाँ पे, ताकि मसाले के साथ जो है सब्जी अच्छे से भुने, मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएँ। तो फ्लेम को मैंने थोड़ा हाई किया है और अब यहाँ पे देखिए अच्छे से इसको भुन रही हूँ मैं बीच बीच में चलाते हुए। तो यहाँ पे देखिए जब बीच बीच में रुक के अच्छे से मैंने इसको चलाया है, कंटिन्यूसली नहीं चलाया है, थोड़ी थोड़ी देर पे इसको मैंने चलाया है ताकि आलू भी अच्छे से गल जाएं थोड़े बहुत, क्योंकि अभी हमें इसमें सीटी लगानी है। तो अब यहाँ पे देखिए थोड़े से ये अच्छे से भुन गए हैं। अब यहाँ पे लास्ट में डाल रही हूँ मैं आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और यहाँ पे इसको फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे देखिए अच्छे तरीके से। तो चाहे तो आप सब्जी को इसी तरीके से भून के अच्छे तरीके से आलू को मटर को गला के खा सकते हैं, लेकिन मैं इसको ग्रेवी वाला बना रही हूँ। तो डेढ़ कप पानी यहाँ पे मैं डाल दूँगी और अपने हिसाब से आप ग्रेवी एडजस्ट कर सकते हैं, पतली गाढ़ी जैसे भी आपको अच्छी लगती है। तो यहाँ मैं इसको बीच की कंसिस्टेंसी का बना रही हूँ, ना बहुत ज़्यादा पतला ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा। तो बस यहाँ पे देखिए इसको अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया पानी डाल के और अब इसको ढक्कन को हम बंद करके इसमें हम लगा देंगे दो सीटी, इसमें हम लगाएंगे, हाँ, हाई फ्लेम पे लगाएंगे दो सीटी। और जब दो सीटी लग जाएगी तो गैस को धीमा कर देंगे। तो दो मिनट के लिए दो या पाँच मिनट के लिए गैस को हम धीमा करके रखेंगे। उसके बाद मैंने गैस देखिए बंद कर दिया था और कलर सब्जी का देखिए एकदम तेल ऊपर आ गया, क्योंकि गैस को मैंने बंद कर दिया तो जो तेल था ना वो ऊपर आ गया। अगर आप तुरंत ही खोलते तो फिर तेल ऊपर नहीं आता। तो थोड़ी देर सब्जी को बंद
बनने के बाद बंद कर देना गैस को ढक के, फिर सब्ज़ी बंद करके रख दे। तो जो कलर है सब्ज़ी का ना बहुत अच्छे निखर के आता है। तो देखिए सब्ज़ी तो बन के तैयार हो गई है, बहुत ही बढ़िया बनी है, चावल के साथ बहुत ही अच्छी लगेगी और रोटी के साथ भी। तो आप भी इसे बना के ट्राई करिए, कुछ भी इसमें पीसने की ज़रूरत नहीं है, जैसा कि आपने वीडियो में देखा ही है। और कौन-कौन इस तरीके से बनाता है मुझे ज़रूर बताइएगा, और किसको ये आसान सब्ज़ी लगती है बनाने की। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल then bye.